Hello friends, welcome to literary love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे English poet John Milton की एक फेमस epic poem के बारे में जिसका नाम है Paradise Lost. फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही पॉपुलर वर्क है John Milton का और इंग्लिश लिटरेचर में इसे एक बहुत ही रिस्पेक्टफुल वे से देखा जाता है। ये एक epic poem है, यानी एक बहुत ही लंबी पोएम है ये, और साथ ही ये पोएम जो है ये पहली बार 1667 में पब्लिश की गई थी। फ्रेंड्स, ओरिजिनली जब इसे पब्लिश किया गया था, जो इसका फर्स्ट वर्जन था उसमें टेन बुक्स थे, लेकिन इसे बाद में दोबारा पब्लिश किया 1674 में और फिर उसे 12 बुक्स में पब्लिश किया गया। फ्रेंड्स, ये पूरी पोएम जो है, ये पूरी epic poem ये ब्लैंक वर्स में लिखी गई है। ये पोएम क्रिश्चियन माइथोलॉजी से रिलेटेड है और साथ ही इसकी जो थीम है वो बहुत ही फेमस है। इसकी थीम है मैंस फर्स्ट डिसओबीडियंस, यानी मैन ने पहली बार जब God के किसी आदेश को, किसी कमांड को नहीं माना था, वो मैन का फर्स्ट डिसओबीडियंस था। और कहा जाता है कि उस एक गलती की सज़ा पूरी मानव जाति आज तक सह रही है। फ्रेंड्स, इस पूरी पोएम में बहुत एक लंबी बिब्लिकल स्टोरी बताई गई है Fall of Man के बारे में, किस तरह Satan ने एडम और ईव को टेम्प्ट किया था, किस तरह उन्हें गार्डन ऑफ ईडन से निकाल दिया गया और कैसे Satan ने God से अपना बदला लिया। ये सब कुछ इसी के बारे में है। फ्रेंड्स, ये पूरी पोएम बहुत ज़्यादा लंबी है तो लाइन बाय लाइन इसको एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है, बट फिर भी मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको इस पोएम की जो सिनॉप्सिस है, जो मेन समरी है, वो सब कुछ समझ में आ जाए और जो इसके पीछे का बैकग्राउंड और थीम है वो भी मैं एक्सप्लेन कर सकूँ। फ्रेंड्स, इसे लिखा है John Milton ने, जो कि एक English पोएट और इंटेलेक्चुअल थे और वो बहुत सारे लैंग्वेजेस में, जैसे इंग्लिश, लैटिन, ग्रीक, इटालियन, इन सभी लैंग्वेजेस में लिखा करते थे। उनका जन्म हुआ था 9 दिसंबर 1608 में और उनकी डेथ हुई थी 8 नवंबर 1674 में। साथ ही उन्होंने कई न्यू वर्ड्स की खोज की थी। लैटिन और एंशिएंट ग्रीक से उन्होंने कुछ वर्ड्स लिए थे और उन्हें इंग्लिश लैंग्वेज में शामिल किया था। उनकी फेमस वर्क्स में Paradise Lost, Areopagitica, Lycidas, Paradise Regained, Samson Agonistes, ये सभी शामिल हैं और ये सभी बहुत ही पॉपुलर वर्क्स मानी जाती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अब इस पोएम को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस पोएम के शुरू होने से पहले एक प्रिएम्बल है, यानी एक प्रस्तावना है, जहां मिल्टन जो हेवनली म्यूज़ हैं, यानी जो गॉडेस म्यूज़ हैं, जो पोएम्स की, संगीत की जो देवी मानी जाती हैं, उनसे प्रे करता है कि वो उनकी हेल्प करें ताकि वो मैंस फ़र्स्ट डिसओबीडियंस के बारे में अपने इस वर्क को लिख सकें और इसे बाकी लोगों तक पहुँचा सकें ताकि सभी लोग जान सकें कि आखिर क्या हुआ था। और इसके साथ फ्रेंड्स ये कहानी फिर शुरू होती है। ये कहानी शुरू होती है जब सैटन और उसके फेलो एंजल्स, वो सभी एंजल्स जिन्होंने सैटन के साथ मिलकर God के अगेंस्ट rebellion कर दिया था, God के खिलाफ बगावत कर दी थी, उन्हें हेल में फेंक दिया जाता है, उन्हें हेवन से हेल में फेंक दिया जाता है। और जब वो हेल पहुंचते हैं तो वो वहाँ पर एक पैंडेमोनियम की रचना करते हैं, एक बिल्डिंग बनाते हैं पैंडेमोनियम नाम का, और उसी में सभी जो निकाले गए एंजल्स हैं वो बैठकर मीटिंग करते हैं। चूँकि अब उन्हें हेवन से निकाल दिया गया है तो वो ही आगे चलकर अब डेविल्स बन चुके हैं और वो डिसाइड करते हैं कि वो God से बदला लेंगे। वो कहते हैं कि God ने उन्हें बेइज्जत कर दिया है और उन्हें इसका बदला लेना चाहिए, लेकिन वो जानते हैं कि अगर वो दोबारा से एक जंग लड़ेंगे God के खिलाफ तो वो दोबारा हार जाएंगे। अब इनका जो मेन लीडर है सैटन, उसी ने इस सभी rebellion की शुरुआत की थी और वो सबसे ज़्यादा दुखी है कि उसके कारण बाकी एंजल्स जो हैं, ये जो डेविल्स बन चुके हैं, इन्होंने भी सफ़र किया। अब इस सब चल ही रहा होता है कि जो सैटन का सेकेंड इन कमांडर है, जिसका नाम है बीजलबब, वो सजेस्ट करता है कि चूंकि God को हम हरा तो नहीं सकते, तो God ने हाल ही में एक न्यू क्रिएशन किया है। उन्होंने अर्थ बनाया है और अर्थ में रहने के लिए मैन और विमेन दो लोगों को बनाया है, तो हमें उन्हें करप्ट कर देना चाहिए। अगर हम उन्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे, उन्हें करप्ट कर देंगे, God से दूर कर देंगे, तो एक तरह से हम God पर विन कर सकते हैं, हम God को हरा सकते हैं। और सैटन उन बील्ज़ेबब की इस आइडिया से एग्री कर जाता है और कहता है कि ये काम मैं खुद करूँगा। वो अपने दो बच्चों को बुलाता है और उसके बच्चों का नाम है सिन यानी पाप और डेथ यानी मृत्यु या मौत। और वो उन दोनों से कहता है कि एक काम करो, एक ब्रिज बनाओ जो कि हेल से अर्थ तक जाती होगी, एक डायरेक्ट ब्रिज चाहिए मुझे। उधर God जो है उन्हें पता चलता है कि किस तरह सैटन जो है वो प्लान्स बना रहा है उसके न्यूली क्रिएटेड अर्थ में डिस्ट्रक्शन और corruption फैलाने का। तो वो एक मीटिंग करता है अपने बाकी एंजल्स के साथ और डिसाइड करता है कि उन्हें एडम और ईव को सुरक्षित रखना होगा ताकि सैटन उन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सके।
अब सैटन जो है वो गार्डन ऑफ ईडन, जहाँ पर ये एडम और ईव रह रहे थे, वहाँ पहुँचता है और वहाँ के गार्ड को चकमा देता है, अपना रूप बदल लेता है, एक एंजल का रूप ले लेता है और उसे चकमा देता हुआ गार्डन में घुस जाता है और एडम और ईव को ढूंढना शुरू कर देता है। वहाँ पर वो एडम और ईव को ढूंढता है और देखता है कि वो आपस में डिस्कस कर रहे हैं कि उन्हें गॉड के सभी ऑर्डर्स को फॉलो करना है। गॉड ने उनसे कहा है कि वो इस गार्डन में कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी फल खा सकते हैं और गार्डन की केयर की जिम्मेदारी उनकी है। उन्हें बस एक ही बात के लिए मना किया गया है कि जो ट्री ऑफ नॉलेज है उसका फल वो नहीं चख सकते हैं। गॉड ने उनसे कहा है एडम और ईव से कि वो ट्री ऑफ नॉलेज के फ्रूट को नहीं खा सकते हैं और वो दोनों इस बात से एग्री करते हैं। अब जब उनका काम ख़त्म होता है और दोनों एडम और ईव रेस्ट कर रहे होते हैं तो सैटन अपना रूप बदलता है और एक टोड यानी एक मेढक का रूप ले लेता है और ईव के कानों में जाकर के वो धीरे धीरे विस्पर करता है, धीरे धीरे बोलता है। अब ये सब चल ही रहा होता है कि गैब्रियल, जो कि गॉड का एक एंजल है और उस गार्डन ऑफ ईडन में गार्ड का काम कर रहा था, वो सैटन को देख लेता है और उससे कहता है कि वो वहाँ से चला जाए। लेकिन सैटन जो है वो गैब्रियल से लड़ने के लिए बिल्कुल रेडी है और एक तरह से कहें तो यहाँ पर एक बैटल शुरू ही हो जाती, मगर तभी आसमान में गॉड का एक साइन अपीयर हुआ। गॉड का जो गोल्डन स्केल्स ऑफ जस्टिस है वो आसमान में नज़र आने लगा और सैटन डर के मारे वहाँ से भाग गया। उसके जाते ही अचानक से ईव की नींद खुली और उसने एडम को बताया कि मैंने एक सपना देखा और उस सपने में एक एंजल ने मुझसे कहा कि मैं उस ट्री ऑफ नॉलेज का फ्रूट खा लूँ और मैंने वो ट्री ऑफ नॉलेज का फ्रूट खा लिया, इसलिए अब मुझे डर लग रहा है। गॉड को जैसे ही इन बातों का पता चलता है तो वो अपने आर्च एंजल रफ़ाएल को नीचे भेजता है अर्थ पर एडम और ईव को समझाने के लिए कि सैटन आखिर उनके लिए कितना बड़ा डेंजर है। चूँकि एडम और ईव का क्रिएशन सैटन को हेवन से निकालने के बाद हुआ था तो वो सैटन के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानते थे, इसलिए गॉड ने रफ़ाएल को धरती पर भेजा एडम और ईव के पास उस गार्डन में, ताकि वो उन्हें बता सके कि सैटन आखिर कितना गलत है, कितना बुरा है और किस तरह उन्हें हार्म करना चाहता है। रफ़ाएल धरती पर आता है और एडम और ईव के साथ बैठकर खाना खाता है और उस खाना खाने के समय ही उन्हें वो स्टोरी बताता है कि किस तरह जो सैटन था वो हमेशा गॉड से एनवी करता था, गॉड के सन से एनवी करता था और जब गॉड ने अपने सन को सेकंड इन कमांड बनाया, यानी अपने बाद सेकंड नंबर पर उन्हें अपॉइंट किया, तो वो बहुत ज़्यादा जेलस हो गया सैटन और उसने गॉड के खिलाफ रिबेलन कर दिया। और कितनी भयानक एक लड़ाई हुई जिसके एंड में गॉड ने सभी डेविल्स को, सैटन और उसके जितने फॉलोअर्स हैं उन सभी को हरा दिया और उन्हें हेवन से फेंक दिया गया, उन्हें हेवन से निकाल कर नीचे फेंक दिया गया और अब वो सभी हेल में हैं और बैठ कर के वो सभी ये डिसाइड कर रहे हैं कि किस तरह वो गॉड से बदला ले सकते हैं। उन्होंने आपस में कुछ डिसीजंस लिए हैं और चूंकि वो जानते हैं कि वो डायरेक्टली एक वॉर लड़कर गॉड के खिलाफ नहीं जीत सकते, तो वो एडम और ईव को टारगेट कर रहे हैं। क्योंकि वो गॉड के न्यूएस्ट क्रिएशन हैं, गॉड के बहुत क्लोज हैं, तो वो शायद उन्हें हार्म करने की कोशिश करेंगे। तो ये सब कुछ राफेल जो है वो एडम और ईव को समझा देता है। अब ये सब कुछ होने के बाद एडम के मन में भी एक बात आती है और वो राफेल से कहता है कि मैं जानता हूँ कि मैं गॉड का एक क्रिएशन हूँ और गॉड ने मुझे परफेक्ट बनाया है, यानी गॉड के अकॉर्डिंग मैं एक मैन के लिए परफेक्ट एग्जाम्पल हूँ, लेकिन मेरे मन में ईव के लिए एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन भी है और मैं उस अट्रैक्शन को चाह कर भी दूर नहीं कर पा रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि मेरा जो लव होना चाहिए ईव के लिए वो प्योर होना चाहिए और स्पिरिचुअल होना चाहिए, लेकिन मेरा ये प्यार जो है उसमें कहीं ना कहीं कुछ लस्ट भी है जिसे मैं फील कर सकता हूँ। राफेल उसे एडवाइस देता है कि तुम ये सब मत सोचो, तुम ईव को स्पिरिचुअली प्यार करो, प्योरली प्यार करो, क्योंकि वो तुम्हारी सोलमेट है। आपको फ्रेंड्स पता ही होगा कि गॉड ने सबसे पहले मैन बनाया था, यानी एडम को बनाया था और एडम उनके लिए परफेक्ट था। उन्हें नहीं लगा था कि उन्हें कुछ और बनाने की ज़रूरत है, लेकिन उन्होंने ये सोचा कि आखिर एडम इस पूरे गार्डन में अकेला कैसे रहेगा, तो इसलिए उन्होंने एडम की ही रिब्स से, यानी उसकी पसली से एक वुमेन का निर्माण किया और वो वुमेन ईव है। यानी जो फर्स्ट मैन था उसका नाम था एडम और जो सेकंड फर्स्ट विमेन थी उसका नाम था ईव। और ये दोनों साथ मिलकर ही इस गार्डन ऑफ ईडन में रहते थे, काम करते थे। और इन्हीं के बारे में राफेल जो है इन्हीं से बात कर रहा है और ये एडम अपने अट्रैक्शन के बारे में बता रहा है राफेल को। अब ये सभी बातें होने के बाद राफेल जो है वो वापस से अर्थ छोड़कर हेवन वापस चला आता है। अब इन सभी बातों को सेवन डेज बीत चुके हैं और सेवन डेज के बाद सैटन जो है वो वापस से इस गार्डन में लौट कर आता है और वो क्या करता है, अपना रूप बदलकर एक सरपेंट यानी एक सांप का, एक स्नेक का रूप ले लेता है।
अब जो ईव और एडम हैं, उन्होंने डिसाइड किया है कि वो आज सेपरेटली वर्क करेंगे। ऐसे तो दोनों हमेशा साथ में काम करते हैं, लेकिन ईव कहती है कि आज हम अलग अलग काम करेंगे, तुम अलग हिस्से में काम करो, मैं अलग हिस्से में करूँगी। एडम पहले तो नहीं चाहता कि वो ईव से अलग हो, लेकिन बाद में वो इस बात के लिए एग्री कर जाता है। अब जो सैटन है वो स्नेक के फॉर्म में ईव के पास जाता है और उससे बातें करने लगता है। उससे कहता है कि तुम बहुत ब्यूटीफुल हो और उसे कॉम्प्लीमेंट करता है उसकी ब्यूटी के लिए। ईव जो है वो अमेज्ड हो जाती है, चौंक जाती है कि आखिर एक स्नेक उससे कैसे बात कर रहा है। तो वो उससे पूछती है कि तुम एक स्नेक होकर के बोल कैसे सकते हो। तो इस पर सैटन कहता है कि मैं इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि मैंने उस ट्री ऑफ नॉलेज का फ्रूट खाया है, उसी के कारण मेरे अंदर बहुत सारी अच्छी क्वालिटीज़ आ गई हैं। तुम्हें शायद मालूम नहीं होगा, एक काम करो, तुम भी उस फ्रूट को खा के देखो, तुम भी समझदार हो जाओगी, एक गॉडेस बन जाओगी और इसलिए तुम्हें वो फ्रूट खाना चाहिए। मुझे पता है गॉड ने तुम्हें मना किया है, लेकिन वो सोचते हैं कि अगर तुम वो फ्रूट खा लोगी तो तुम भी एक गॉडेस बन जाओगी और इसलिए वो तुम्हें ऐसा करने से रोक रहे हैं। पहले तो ईव उसको नहीं खाना चाहती है, उस फ्रूट को नहीं खाना चाहती है, लेकिन अंत में वो खुद को रोक नहीं पाती और उस ट्री ऑफ नॉलेज के जो फ्रूट हैं उसको वो खा लेती है। जैसे ही वो उसे खाती है वो बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाती है और एडम के पास जाती है और उससे कहती है कि मैंने इस फ्रूट को खा लिया है, एक काम करो तुम भी इसे खा लो। अब जैसे ही एडम को पता चलता है कि उसने ऐसा कुछ किया है तो वो डर जाता है, क्योंकि उसे पता है कि ईव ने गॉड के कमांड को नहीं माना है और ऐसा करके उसने बहुत बड़ी गलती की है। लेकिन वो ईव से अलग नहीं होना चाहता, उसे पता है कि गॉड ईव को इस गार्डन से निकाल देंगे और वो उससे दूर नहीं रहना चाहता, इसलिए वो भी उस फ्रूट को खा लेता है। अब फ्रेंड्स, जब उस फ्रूट को वो दोनों खा लेते हैं तो उन दोनों के मन में एक तरह से कहें तो नॉलेज आ जाती है, वो नॉलेज जिससे वो पहले नहीं जानते थे, और दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा लस्ट फील करने लगते हैं और फिर दोनों आपस में सेक्स करते हैं। अब गॉड को पता चलता है कि किस तरह अर्थ में एक चेंज आया है और वो तुरंत ही समझ जाते हैं कि उन दोनों ह्यूमंस ने यानी एडम और ईव ने ज़रूर ही उनके कमांड को नहीं माना और उस फ्रूट जो कि ट्री ऑफ नॉलेज का था उसे खा लिया है। अब गॉड जो हैं वो अपने सन से कहते हैं कि जाओ और जा कर के एडम और ईव को उनकी गलती के लिए पनिश करो।
क्योंकि उन्होंने एक मिस्टेक की है तो जस्टिस भी होना चाहिए और उन्हें मर्सी भी दिखानी जानी चाहिए, लेकिन साथ ही उन्हें पनिशमेंट भी मिलना चाहिए। तो गॉड के जो सन है, जो सन ऑफ गॉड हैं, वो अर्थ पर आते हैं और सबसे पहले उस सरपेंट को पनिश करते हैं जिसका बॉडी सैटन ने चूज़ किया था अपने लुक के लिए। उस सरपेंट को सबसे पहले पनिश करते हैं और कहा जाता है कि उसे एक तरह से कंडेम किया गया, एक श्राप दिया गया कि आज के बाद वो कभी भी सीधा अपने पैरों पर नहीं चलेगा, बल्कि अपनी मिस्टेक के लिए हमेशा वो अपने पेट के बल रेंग रेंग कर चलेगा। और इसीलिए स्नेक्स जो हैं उनके लेग्स नहीं होते, वो अपने पेट के बल रेंग कर चलते हैं। उसके बाद जो सन ऑफ गॉड हैं वो एडम और ईव के पास जाते हैं और कहते हैं कि तुमने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी, अब इस मिस्टेक के बदले में तुम्हें पेन सहना होगा, तुम्हें दर्द सहना होगा और साथ ही तुम्हारी डेथ भी होगी। पहले तुम इमॉर्टल थे, अब तुम्हें मरना होगा, तुम्हारी डेथ भी निश्चित हो गई है। साथ ही ईव और आने वाली जितनी भी विमेन होंगी उन सभी को चाइल्ड बर्थ के दौरान, जब वो बच्चों को जन्म देंगी, उसके दौरान बहुत ज़्यादा दर्द होगा। और साथ ही जो उनके हस्बैंड्स हैं उन्हें अपने परिवार को चलाने में, अपने परिवार को पालने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। उधर सैटन जो है वो हेल में वापस लौट कर आता है, पैंडेमोनियम में लौट कर आता है, जहाँ जितने भी डेविल्स हैं वो बहुत ज़्यादा खुशियाँ मना रहे हैं कि सैटन ने गॉड को हरा दिया। और जो ब्रिज बनाया गया था हेल से अर्थ के लिए, उसी ब्रिज के रास्ते जो सैटन के दोनों बच्चे थे सिन और डेथ, वो अर्थ पर आ जाते हैं और कहा जाता है कि वो अर्थ पर ही हमेशा के लिए सेटल हो जाते हैं। बाकी के जो बचे हुए डेविल्स हैं, गॉड उन सभी को कर्स करते हैं और उन्हें स्नेक्स में बदल देते हैं। चूँकि सैटन ने स्नेक का रूप लिया था तो सभी डेविल्स को स्नेक में ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है। अब गॉड जो हैं वो अपने एंजल से कहते हैं कि एक काम करो, अर्थ से लौट आओ और उसे बदल दो। चूँकि अब वो उतनी प्योर नहीं रही, उतनी केयर फ्री नहीं रही जैसा उसे पहले मैंने बनाया था, तो अब अर्थ को चेंज कर दो। वहाँ पर चेंज ऑफ सीजन्स होंगे, हॉट सीज़न होंगे, कोल्ड सीज़न होंगे और इन सभी से जो ह्यूमन काइंड है वो सफ़र करेगी। साथ ही एडम और ईव जो हैं, चूँकि उन्होंने सेक्स कर लिया, संभोग कर लिया, तो अब उनके बच्चे होंगे और उनके बच्चों के भी बच्चे होंगे और इस तरह से एक पूरी ह्यूमन काइंड पैदा होगी। और वो सभी अपने फर्स्ट ग्रैंड पेरेंट्स या ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स जो एडम और ईव हुए, उनकी गलतियों के लिए सफ़र करेगी। अब जब एडम और ईव को पता चलता है कि उनकी इस मिस्टेक से कितनी बड़ी बड़ी पनिशमेंट्स हो रही हैं, कितने बड़े बड़े चेंजेस हो रहे हैं, तो दोनों एक दूसरे को ब्लेम करने लगते हैं, दोनों झगड़ा करने लगते हैं।
एडम गुस्से में कहने लगता है कि आखिर गॉड ने ईव को बनाया ही क्यों? मैं कितना अच्छा भला यहाँ पर रह रहा था, इस विमेन की गलती के कारण ही मुझे यहाँ से निकाल दिया जाएगा। ईव जो है वो रोती हुई एडम से बेग करती है कि प्लीज़ उसे अबैंडन ना किया जाए और वो कहती है कि वो एडम से प्यार करती है, दोनों साथ मिलकर ज़रूर ही कुछ ना कुछ कर लेंगे। वो कहती है कि अगर एडम उसे अबैंडन कर देगा तो वो खुद ही अपनी जान ले लेगी, क्योंकि अब वो दोनों इमॉर्टल नहीं है तो वो सुसाइड कर लेगी और अपनी जान ले लेगी। एडम जब ये सुनता है तो उसे बड़ा दुख होता है और वो कहता है कि ठीक है, हमसे गलती हुई है तो हमारे पास एक ही रास्ता है और वो ये है कि हम गॉड के पास जाएं और अपनी मिस्टेक्स के लिए उनसे माफ़ी मांगें। गॉड उनकी प्रेयर्स को सुनता है और माइकल जो कि उनके एक एंजल हैं उन्हें जम अर्थ पर भेजता है। माइकल अर्थ पर आता है और एडम और ईव से कहता है कि उन्हें इस गार्डन को छोड़कर जाना पड़ेगा, वो अब यहाँ नहीं रह सकते। लेकिन उनके जाने से पहले वो ईव को सुला देता है और उसे एक ड्रीम दिखाता है कि किस तरह एडम और ईव दोनों साथ में रहेंगे और किस तरह उनके बहुत सारे बच्चे होंगे, उनके बच्चों के बच्चे होंगे और इस तरह से एक पूरी ह्यूमन काइंड, एक पूरी जनरेशन चलेगी। साथ ही वो ये बताता है कि सिन और डेथ जो कि सैटन के दोनों बच्चे हैं वो भी अब अर्थ पर रहेंगे और उनके रहने का इफ़ेक्ट पड़ेगा वहाँ पर रहने वाले सभी ह्यूमंस में। वो करप्टेड रहेंगे, दूसरों की ज़्यादा परवाह नहीं करेंगे, सेल्फिश हो जाएंगे और इस तरह से वो एक पेनफुल लाइफ जिएंगे। उनकी लाइफ में पेन रहेगा और अपने फर्स्ट मैन और फर्स्ट विमेन की मिस्टेक के लिए वो हमेशा सफ़र करते रहेंगे। साथ ही वो उन्हें बताता है कि किस तरह एक फ्लड आएगा जिसमें ये पूरी अर्थ बर्बाद हो जाएगी। केवल एक आदमी है नोआ जो कि एक बहुत बड़ा जहाज़ बनाएगा और जितने भी एनिमल्स हैं उन सभी के एक एक जोड़े को अपने जहाज़ में सेफ रखेगा और इसके बाद जब वो फ्लड ख़त्म होगा तो वो एक नई दुनिया को शुरू करेगा। इसके बाद फिर ये भी बताया जाता है कि इतना होने पर भी वहाँ पर जो पेन है, जो प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म नहीं होंगे। वो तभी ख़त्म होंगे जब सन ऑफ गॉड जो कि आगे चलकर जीसस क्राइस्ट होते हैं वो अर्थ पर जन्म लेंगे और सभी ह्यूमंस के जो पाप हैं, जो सभी ह्यूमंस के सिन हैं वो अपने ऊपर लेंगे, वो अपने आप को सैक्रिफाइस करेंगे उन सभी ह्यूमंस के लिए। तभी ही वहाँ जा कर के इन सभी पापों का, इन सभी सिंस का खत-, खात्मा होगा और ह्यूमन सिन फ्री हो जाएंगे। इसके बाद माइकल ईव को उसकी नींद से जगा देता है। ईव जागती है और एडम को कहती है कि मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्रीम देखी, एक तरह से शायद मैंने अपना फ्यूचर देखा। और एडम कहता है कि वो सचमुच हमारा फ्यूचर ही था जो कि तुम्हें माइकल ने दिखाया अभी।
और इसके बाद एडम और ईव दोनों हाथों में हाथे डालकर उस पैराडाइज से, उस गार्डन से बाहर आ जाते हैं और अर्थ की तरफ चले जाते हैं। और फ्रेंड्स, यहीं पर ये पूरी पोएम ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई और यूज़फुल लगी। ये थी John Milton की Paradise Lost.